हेलो दोस्तों, आज शेयर करूँगी आप लोगों के साथ बूंदी के लड्डू की रेसिपी। बिल्कुल सिंपल तरीके से बनाने वाली हूँ, आप आसानी से अपने घर पर इसको बना सकते हैं। बिल्कुल जैसे हलवाई बनाते हैं ना रसीले बूंदी वाले लड्डू, बिल्कुल वैसी बनेगी। तो जैसे जैसे मैं बताती जाऊँगी, आप स्टेप फॉलो करते जाना और इसको स्टेप एंड ट्रिक को फॉलो करना। और अगर ये वीडियो अच्छी लगेगी तो इसको लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए यहाँ पर चाहिए हमें बेसन। देखिए यहाँ पर मैंने बेसन लिया है, फूड कलर लिया है, रेड फूड कलर यूज़ किया है यहाँ पर मैंने। मीठा वाला सोडा लिया है जिसको बेकिंग सोडा बोलते हैं, जो हम लोग खाने में यूज़ करते हैं। इसके साथ साथ मैंने यहाँ पर एक विस्कर और एक बोल लिया है, जिसको विस्कर से विस्क करने में हमें बहुत आसानी होगी। तो ये देखिए मैंने यहाँ पर इतना बेसन लिया है। आपको जितनी भी क्वांटिटी बनानी हो बूंदी की, आप उतना ही बेसन लें। आपको ज़्यादा बनानी है तो आप और ज़्यादा लें, कम बनानी है तो आप कम लें। तो बस हल्का हल्का पानी दे के धीरे धीरे आप इस तरीके से विस्क करें और इसकी कंसिस्टेंसी ना बिल्कुल ऐसी होनी चाहिए, ना बहुत गाढ़ा ना बहुत पतला। ये देखिए, ये देखिए बैटर हमारा बिल्कुल रेडी है। अब इसमें बताती हूँ मैं और क्या क्या ऐड करना है। यहाँ पर ऐड करूँगी लगभग एक चुटकी खाने वाला सोडा, मीठा सोडा जिसे बोलते हैं। अब इसे भी मिलाकर इसके बाद ऐड करूँगी food colour, red food colour यहाँ यूज़ किया है मैंने। तो इसको भी अच्छे से मिला दूँगी। ये देखिए इस तरीके से विस्क कर लेना है। तो ये बैटर रेडी है। अब यहाँ पर मैंने चाशनी के लिए पानी चढ़ा दिया है। तो लगभग दो कटोरी पानी लिया है और एक कटोरी चीनी ली है। तो चीनी अब इसमें ऐड करूँगी। ये देखिए अब इसके बाद ऐड किया है फूड कलर। फूड कलर इसलिए ऐड किया है कि जब भी आप मार्केट में जाते हो और वहाँ से जब लड्डू लाते हो तो कलर बिल्कुल ऐसी होती है, तो इसलिए रेड फूड कलर। यहाँ पे रिफाइंड गर्म कर लिया है मैंने, जो भी ऑयल आप यूज़ करना चाहें, घी यूज़ करना चाहें। अब यहाँ चाशनी में जाएगा दो इलायची। तो चलिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टिप आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। जो बूंदी का बैटर है ना, उसमें हम ऐड करेंगे बिल्कुल गर्मा गर्म ऑयल। तो यहाँ पर लगभग एक चम्मच ऑयल यूज़ कर रही हूँ मैं यहाँ पर और इसको मिला दूँगी अच्छे से। ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट टिप है, इसको अगर आप फॉलो करेंगे तो बूंदी काफ़ी अच्छी बनेगी। तो चलिए बूंदी बनाना शुरू करती हूँ। इसके लिए मैंने यहाँ पर ऐसी जो कच्ची आती है ना छेद वाली, सबके घर में लगभग होती है, उससे आप इस तरीके से बूंदी को गिराते जाएं बिल्कुल हल्का हल्का। कोशिश करें आप तेल के अकॉर्डिंग बूंदी डालें। अगर तेल कम है और बूंदी आप ज़्यादा डालेंगे तो बूंदी चिपकना एक दूसरे से शुरू हो जाती है और बूंदी अच्छी नहीं बनेगी। तो ये देखिए ऐसे बूंदी बनाकर आप स्टोर भी कर सकते हो एयर टाइट कंटेनर में। और अगर आपको चाहिए कि आप बूंदी वाले रायते बनाने हैं तो आप वो भी बना सकते हो। ये देखिए मैं इसको दिखा रही हूँ, ये देखिए बनी है ना एकदम क्रिस्पी।
अगर आपके पास ऐसी प्लेट हो घर में, अगर हो तो आप इससे भी बूंदी बना सकते हैं, बहुत अच्छी बूंदी बनेगी। तो सारे बूंदी लगभग हमारे बनकर तैयार है। ये देखिए, अब इसके साथ साथ एक और ट्रिक शेयर करूँगी आप लोगों के साथ। आप घी वाले लड्डू खाते हो तो अच्छी लगती है। तो अगर आप यहाँ पर चाशनी में एक चम्मच घी ऐड करोगे तो घी की खुशबू भी आएगी। ये देखिए हाँ काफ़ी अच्छा लगेगा। चाशनी बिल्कुल गाढ़ा हो गया है। चाशनी हमें बिल्कुल रखनी है जो थोड़ी चिपचिपी हो। ये देखिए, अब बूंदी ऐड कर दिया है और आपको टाइमर लगाकर बिल्कुल दो से ढाई मिनट तक, सिर्फ़ दो से ढाई मिनट तक ही आपको इसमें बूंदी लो फ्लेम पर आपको ढककर रहने देना है। ये देखिए, जिस तरीके से मैंने रखा है ना, बिल्कुल दो से ढाई मिनट आप घर ही देख लो और इसको रहने दो। इसके साथ साथ मैंने मगज और आलमंड्स कट कर लिया है। ये देखिए, लग रहे हैं ना बिल्कुल लाजवाब रसीले बूंदी। मार्केट में आप खाते हो ना, बिल्कुल वैसी बूंदी। आप चाहे तो इसको बूंदी भी यूज़ कर सकते हैं, चाहे तो लड्डू बना सकते हैं। तो ये देखिए, इसको मैंने ठंडा होने के लिए रखा है। अब इसमें ऐड करूँगी मगज। मगज को मैंने ड्राई रोस्ट कर लिया था। ये देखिए, और थोड़ा सा आलमंड भी यूज़ किया है, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। कुरकुरी सी जब मिलती है ना, ये देखिए तो लड्डू मैंने बनाकर रेडी कर लिया है सभी। लग रहे हैं ना बहुत अच्छे। ये देखिए, काफ़ी कम समय में आप अपने घर में इतना अच्छा स्वीट रेडी कर सकते हो। काफ़ी सबको अच्छा लगेगा, आप एक बार इसको बनाकर देखना। ये देखिए, सारे लड्डू हमारे बनकर तैयार है। उतने सारे बेसन में हमारे लगभग हाफ़ के जी लड्डू बनकर बिल्कुल तैयार है। तो आप भी इसको अपने घर में बनाइए और मुझे बताइए कैसी बनी।